गुड मॉर्निंग फैमिली दिस इस अजय और वाचिंग अजय ब्लोग बश्चाल काफी तूफान आया है नाचुल गेस में जो 9 परसेंट का उचाल रहेगा या 9 परसेंट का डाउन फोल रहेगा कल इंडियन मार्केट में क्या होने वाला आज इंटरनेशनल मार्केट में न जैसे ही मैंने यह वीडियो बनाया दोस्तों उसके पास 9 परसेंट का उचाल हुआ अब आप पूछेंगे कि अजय को कैसे पता चल गया जो मुझे लगता है कि न्यू सब्सक्राइबर से न्यू वेबर से उनको तो शौकिंग लग रहा होगा कि इस बंदे को पहले से कैसे चल गया जो एक्जिस्टिंग सब्सक्राइबर उनको तो पता ही कि हम किस तरगे से ट्रेड करते हैं अगर आप नहीं है चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा के सेलेक्ट और जरूर दबा लिजेगा दोस्तों ठीके ना ताकि वीडियो के अपडेट हो अपने आप से ट्रेडिंग करें तो चले दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं यह वीडियो जरूर जाके देखे दोस्तों मैंने बताया कि मैंने ऐसा क्यों बोला है काफी इंट्रस्टिंग वीडियो है और काफी मुझे लगता आपके लिए तो शौकिंग होगा कि कि मुझे पहले से कैसे पता चल गया कि उपर जाने वाला इतना बड़ा फ्लक्चुरेशन होने वाला तो देखे दोस्तों नैच्रल के सच इसी कोई बड़ी न्यूस नहीं है बट एक न्यूस है जो मुझे लगता है कि आपको बता देनी चाहिए कि देखे दोस्तों मैंने पह साथ कूरोल के साथ में तो उन्होंने वाँ पर कुछ सेट अप भी कर दिया था अमेरिका सपोर्ट भी कर दा था लेकिन एकदम से अमेरिका का प्रोड़क्शन कटा गया अमेरिका के अगेंस्ट अब अमेरिका सोचा गी ना कल को नाच्रल गेस में भी अगर महारत आसिल कर समझ रहो इसलिए दोस्तों अमेरिका जा रहा वेने जोला के पास मौस्ट प्रॉब्ली एक खबर है हो सकता कि आपको आने वाले दिनों में यह कंफर्म यूज भी मिल जाए अभी तुसे मार्केट में न्यूज है कि मैने जोला के पास जारा क्योंकि उसके पास नाच्छल इसकी क्योंकि वहां की नदी से नदी के निचे जो नाच्छल के भंडार है उसको निकालना इतने इजी काम नहीं है बट मुझे लगता यह इमर्जेंसी ही है अमेरिका के लिए काफी सारा SPR भी उतार दिया उन्होंने मार्केट में तो यह न्यूज है मुझे लगता है कि यह न्यूज आगे जब कंफर्म होगी तभी हम कुछ बता पाएंगे इसके बारे में तो चले दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंटरनेशनल मार्केट के आज की इंट्राडे लिवल्स क्या रहेंगे अभी तो चली रहा मार्केट डोस्तों दोस्तों 10 प्रसेंट का उच्छाल हुआ है 9 प्रसेंट का उचला तक वाइट वो अब हैगे शुस्सटें करेगा यह नीचे जाएगा यह क्या रहेगा वापस से चेगी नीचे जाएगा या पिर साथ कर आसपास को जाएगा बात कर लेते हैं वन वीन का में बात करूँ दोस्तों तो अगर यह 6.20 के नीचे जाता है दोस्तों और सस्टेन करता है त्यांस दोस्तों 6.20 के नीचे जाता है और सस्टेन करता है for at least two minutes आपको लेवल्स दिख सकते हैं easily 6.1 के आज ही 6.12 के लेवल्स आपको दिख सकते हैं intraday में और उपर की साइड में देखे उपर की साइड में अगर यह थोड़ा सा भी यहां से 6.26 के उपर जाता दोस्तों 6.26 के उपर जाता है तो मुझे लग रहा कि आपको 6.30 के लेवल्स भी 6.31232 के लेवल्स आपको easily दिख सकते हैं यहां पर तो मुझे लग रहा कि एक बहुत जबरदस्त यहां पर उ लेवल से पर शोट टम में बता रहा हूं 6.5 के उपर तो आपको वापस से 7 के लेवल सो सकता हैं लेकिन अगर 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 ये वापस से 6.1 के नीचे गया दोस्तों ध्यान से सुनेगा दोस्तों वापस से repeat कर रहा हूं मैं 6.1 के नीचे गया और sustain किया तो मुझे लग रहा कि आपको वापस से 5.80 के levels आपको easily आते हुई दिख सकते हैं और अगर आप मुझसे बूचे कि short term prospective में क्या तो मै बेरिश हूं दोस्तों आला कि 9% का उच्छाल हुआ है इसलिए नहीं दे रहा हूं दोस्तों कि शॉट टम में 9% का उच्छाल हुआ तो आप तो नीचे आएगा ऐसा नहीं होता है मैंने आपको पता है जब यह 8% नीचे गया था उसके जाता है सारी न्यूस को अच्छे तरह की सट टोला जाता है उसके बाद कुछ लेवल्स यहां दिये जाते हैं दोस्तों रही डिस्क्लेमर देते हैं दोस्तों इस चैनल इस ओनली फॉर एड्यूकेशन परपस यहां पर किसी भी तरह की बाइस सेल की रिकमेंडेशन नहीं दी जाती है अगर आपको किसी तरह का ट्रेड करना ताब सटीफाइशन अपना ट्रेड कर सकते हैं आप अपना ट्रेड कर सकते हैं आप लोगा दोस्तों अब बात कर लेते हैं इंट्राडे लेवल्स की मैंने आपको पहले बता दिया दोस्तों इंट्राडे लेवल्स क्या रहेंगे दोस्तों इहां 0.236 पर चल रहा भी दोस्तों और राइट 6.20 के नीचे अगर सस्टेन करता है आपको लेवल्स मिल जाएंगे इसली 6.12 के असपास के उपर की साइड इंट्राडे में दोस्तों अगर ये 6.26 के उपर सस्टेन करता है तो आपको 6.31 के लेवल्स दिख जाएंगे short term prospective में देखिए मैं दोस्तों आपको यहां पर clear cut दिख रहा 6.5 के उपर ही है अगर 6.5 के उपर maintain होता है तो मुझे लगता है कि आराम से आपको 7 के लेवल्स दिख सकते हैं नीचे की साइड में short term prospective trade में अगर मैं बात करूं दोस्तों तो अगर ये 6.10 की नीचे sustain करता है तो आपको easily 5.80 के लेवल्स आपको यहां पर clear cut दिख सकते हैं दोस्तों राइट ठीक है ना तो चले बात कर लेते हैं दोस्तों आप इंडियन मार्केट की कल का इंडियन मार्केट कैसा रहेगा दोस्तों आज का इंटरनेशनल मार्केट आपको वोश करना है क्योंक लेकिन आपको बिल्कुल भी नहीं करना मैं से अपना एक share कर रहा हूँ मुझे लग रहा है कि दोस्तों यह यहां पर अगर आप वन मन का चार्ट देखें यहां पर तो अगर यहां पर दो possibility है राइट अगर दोस्तों ध्यांस सूने का दोस्तों अगर मैं पहले short term बता देत सकता अगर यह वापस से 450 के नीचे सस्टेंग क्या फॉर शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टि भी बोल रहा हूं दोस्तों 450 के नीचे सस्टेंग करना चाहिए फॉर एट लिस्ट टू टू ट्री मिनिट्स एंड यू विल सी इन शॉर्ट टम बिलो 400 लेवल शॉर्ट टम केन बी वन डेज टू टू वीक कभी-कभी जाधा भी हो जाता है पट डेफिनेटली 400 के लेवल के नीचे आपको देखने को मिल सकते हैं उपर की साइड में शॉर्ट टम में मैं क्या बोल सकता हूं देशता हूं उपर की साइड में देखे आपको यहां पर दिख रहा होगा देखे दोस्तों अगर यहां पर 482 के लेवल्स दिख रहा है मुझे अगर 482 के उपर सस्टेन करता है for at least 3 to 4 minutes ध्यान रखेगा यह मैं हवा में नहीं बोल रहा हूं 1 to 2 minutes 3 to 4 minutes यह भी बहुत well planned strategy दोस्तों बहुत kind of एक जो professional trading मैं करता हूं मैंने अपने इस्यात किया है सारे तरीके आपको जल्दी से बात कर लेते हैं कि उपर के लेवल्स आपको क्या दिखेंगे यहां पर 482 के पर सस्टेन करता है तो वापस से मुझे लगता कि आपको 535 40 के लेवल सौर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में दिख सकते हैं अगर आप मुझसे पूछे तो मैं शौर् अलग पैटन द्या दोस्तों मेरे देने ना देने से फरक नहीं पड़ता दोस्तों मैं अपने घुद नहीं बना रहूं टीक है मैं अपने पैटन की दिमाग से नहीं बना रहा हूं कि यह टाण तो मेरे आज न लिवल्स डैफिक ए सोगी न rubbing के लिग बली दुनिया कई दुनिया कहीं की भी कहीं चली जाए उसका कोई मतलब भी नहीं है ना तो स्टॉक मार्केट इस वेरी वेरी डाइनमिक वेरी फ्लक्सिवल गाईस आपको उसी इसाब से काम करना होता ना जो चार्ट जैसे बिहेव करेगा उसी इसाब से हमको बिहेव करना पड़ेगा तो लेकिन नीचे 450 के अगर नीचे सस्टेन किया तो फिर मुझे लगता कि फिर कोई भी चांस नहीं दोस्तों इसको वापस से नीचे आने के वापस से उपर आने के रही तो यह मेरे लेवल से दोस्तों और रिस्क मैनेजमेंट दोस्तों हमेशा से मैं बोलता हैं इंट्राडे पर देंख लेते हैं, देखें वन्डे के लेवल 461 दिखा रहे लिए मुझे लगए कि आपको यहां से अगर वापस से 465 के उपर जाता है तो आपको एजली मुझे लगता कि 472 के लेवल आपको दिख सकते हैं और अगर यह 458 के नीचे जाता है तो मुझे लगए आपको 451 से लेवल्स आपको डिख सकते हैं अब इसमें इस्ताटेजी किया है दोनों के लिए बता रहे हूँ रिस्क मैंचें अब तो आपको सबसे पहले क्या करना है यहां पर इसके पर सिस्टी फाइब करना है और लेवल्स रहेंगे आपके तो अब इसमें क्या करना है 465 के पर मान लो गया और सस्टेन भी कर लिया जैसे हमारी स्टाटेश यह दो मिनिट वाली इंट्राटेक है क्या करना तो दोस्तों वही करना जो हूंने डिसाइट किया पहले तो आपने उपर के लेवल पर ले लिया है फोर सिक्टी यह को उसको एशच्ट रखे 458 के नीचे जाता है तो भी हमारे लेवल described की की नीचे दाप मिन ईशकर कर लेना है तो मतलब एक 458 पर शोट किया और एक 455 फे दोनों को मेंटेन करके रिखे तो इससे क्या होगा अब किदर भी मुझ करेगा यह आप समझ रहे हैं तो आपकी रिस्क है ना मेंटेन रहेगी देखें दस में जब हम को हम वेल प्रोफेशनल ट्रेडर से राइट अगर काफी लोग तो लोस उठा लेते हैं और संतुक्स रहते कि नो में तो कमाया है लेकिन अगर वह एक को भी अपने उसको प्रोफिट में भी कनवर्ट करते तो पड़े उसके चांसे कम होते हैं टूब वेरी ओनेस्ट राइट बट मेरा काम में काम यह रहता कि नो प्रोफिट को हैं जो बहुत बड़े बड़े इंवस्टर सो जिनके पास प्रषिज करते हैं तो दोस्तो मैंने शौट टम लेवल आपको बता दियें और सस्टेन करता है तो आपको लेवल मिल जाएंगे एजली 530 से 540 के अगर 450 के नीचे सटेंग करता है शोर्टर्म प्रस्टेंट आपको वापस से 400 के लेवल के नीचे दिखें देगे इन शॉर्टर्म ट्रेडिंग बोल रहा हूं शॉर्टर्म ट्रेडिंग केंगी अप्टू वन टू टू मन्त रा करा सकते दोस्तों आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा के सलेक्ट जुरूर दबढ़िए और दोस्तों कमूनिटी टेप में आपको सारी इन्फोमेशन मिलती रही कि मैं कब वीडियो अप्लोड कर रहा हूं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि हमेशा कमूनिटी टेप देखा करें और वहां पर भी लाइक कर सकते हैं किसी ने रोका नहीं है लाइक करें दोस्तों मॉटिवेशन मिलता है कमूनिटी टेप में ह तो यहीं मैं वीडियो एंड करता हूं दोस्तों ठीक है ना आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आयागा विद इस नाइस फूल थोट्ट इस अजय एंड साइनिग आफ